Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग DSSSB का PGT economics का 2021 का जो question paper solve कर रहे थे, ऑलरेडी हम इसके दो पार्ट डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। आज हम इसका थर्ड पार्ट डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम economicsbydd है। वहाँ पर आपको जो भी टॉपिक हम यहाँ डिस्कस करेंगे उसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 42 को देखिए। क्वेश्चन नंबर 42 में बोला गया है confirmation and refutation of economics theory on the basis of sample evidence is based on a branch of statistical theory known as. यहाँ पर ये बोला गया है कि आपकी इकोनॉमिक्स की थ्योरी है और जो इकोनॉमिक्स की थ्योरी बनी है वो आपके सैंपल डाटा पर या फिर सैंपल के एविडेंस पर बनी है। और इस इकोनॉमिक्स थ्योरी को आप अब कंफर्मेशन दोगे, कंफर्मेशन का मतलब है एक्सेप्ट करोगे या रिफ्यूटेशन का मतलब है मनाही करोगे। इसको स्टैटिक स्टैट्स के अंदर किस नाम से जाना जाता है? आपको क्वेश्चन समझ आया? आपकी इकोनॉमिक्स की थ्योरी है जो कि सैंपल एविडेंस, मतलब आपके पास एविडेंस है उसको प्रूव करने के लिए, लेकिन वो एविडेंस किस पे बेस है? सैंपल पर बेस है। और ये जो सैंपल एविडेंस पर बेस इकोनॉमिक्स थ्योरी है, इसको आप कंफर्म करोगे, मतलब कंफर्मेशन मतलब आप टिक का साइन दोगे या फिर इसको मानने से मना करते हैं हम, तो स्टैट में इसको किस नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर आपको बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है statistical proof, statistical interpretation, statistical inference, statistical postulate. इसको हम जानते हैं स्टैटिस्टिकल इन्फेरेंस। स्टैटिस्टिकल इन्फेरेंस क्या होता है? स्टैटिस्टिकल इन्फेरेंस क्या होता है कि हम क्या करते हैं, सैंपल से जो भी रिजल्ट आता है आपका, आपकी इकोनॉमिक्स थ्योरी देखा था ना हमने क्वेश्चन में किस पे बेस है, सैंपल पर। स्टैटिस्टिकल इन्फेरेंस का मतलब है सैंपल से जो भी आपका रिजल्ट आता है उसको हम क्या करते हैं, जर्नलाइज करते हैं। जर्नलाइज का मतलब हुआ आप उसको हर एक चीज़ पर, मतलब हर जगह अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो गया, स्टैटिस्टिकल इन्फेरेंस। अगर इसकी आप डेफिनेशन की बात करें तो इसकी डेफिनेशन क्या होती है, स्टैटिस्टिकल इन्फेरेंस क्या होता है, is an act of generalizing from sample to population with calculated degree of certainty. ठीक है, आप अपने रिजल्ट को जर्नलाइज करते हैं, वो भी कौन से रिजल्ट को, सैंपल वाले रिजल्ट को जर्नलाइज करते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपको बोला गया है which of the following is not a data adjusting method. इनमें से क्या जो है डाटा को एडजस्ट करने का मेथड नहीं है। अब हम क्या करते हैं, रिसर्च करते हैं। रिसर्च करते टाइम आपको अपने डेटा को क्या करना पड़ता है, एडजस्ट करना पड़ता है, उसकी एडजस्टमेंट करनी पड़ती है। तो क्वेश्चन में बोला गया है कि इनमें से किस चीज़ से डाटा को एडजस्ट नहीं किया जाता। फर्स्ट है variable rectification, scale transformation, field editing and weight assigning. हम क्या करते हैं, अपने डाटा को, जो भी हमारे पास रो डाटा होता है उसको वेट असाइन करते हैं। वेट असाइन करने के बाद डाटा की एडजस्टमेंट होती है। तो ये तो एक मेथड है डाटा को एडजस्ट करने का। उसके बाद वेरिएबल रेसिपिफिकेशन। वेरिएबल रेसिपिफिकेशन का मतलब होता है कि जब हम क्या करें, हमारा जो डाटा होता है ना, उसके अंदर हम कोई ना कोई नए वेरिएबल्स को इंक्लूड करना चाहते हैं। मान लो आपके पास पहले किसी भी चीज़ का डाटा है, आपके पास कंजप्शन का है, इनकम का है, आप इसको लेकर रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन जब आप इन दो डाटाओं से आपका काम नहीं चल रहा, आप कोई नया वेरिएबल क्या करना चाहते हैं, इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं, नया डाटा में क्या करना चाहते हैं, इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं, तो उस टाइम आप किस मेथड का यूज़ करते हैं, हम मेथड का यूज़ करते हैं वेरिएबल रेसिपिफिकेशन। वेरिएबल रेसिपिफिकेशन में क्या होता है, इंफॉर्मेशन नए वेरिएबल्स को हम इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, या फिर हम क्या करते हैं, जो हमारे पुराने वेरिएबल्स होते हैं, मान लो सी और वाई, इनमें ही हम क्या करते हैं, मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं। तो ये भी डाटा को एडजस्ट करने का एक मेथड है। स्केल ट्रांसफॉर्मेशन, स्केल का ट्रांसफॉर्मेशन हो जाना, स्केल पूरी तरह से बदल जाना, तो ये भी डाटा को एडजस्ट करने का एक क्या है, मेथड है। तो यहाँ पर जो एक ऑप्शन आपका बचा वो क्या बचा, फील्ड एडिटिंग। फील्ड एडिटिंग जो है वो एडजस्टमेंट मेथड जो है नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following method is an orderly arrangement of data in column and row. यहाँ पर बोला गया है इनके इन मेथड्स में से कौन सा एक मेथड है जो क्या करता है, आपके जो आपके डाटा को कहें या फिर कौन सा एक ऐसा मेथड है जो आपके डेटा को रो एंड कॉलम में अरेंज करता है। अब आपको स्टेटमेंट पढ़ते ही समझ आ गया कि कौन है जो आपके डेटा को रो में और कॉलम में क्या कर सकता है, अरेंज कर सकता है सिस्टमेटिक तरीके से। तो आपको पता है वो है टेबुलेशन। टेबुलेशन का मतलब टेबल जो होती है वो आपके डाटा को रो और कॉलम में सिस्टमेटिकली अरेंज कर सकती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है which of the following is correct regarding the linear regression model. अब आपसे क्लासिकल लीनियर रिग्रेशन मॉडल के बारे में स्टेटमेंट दी गई है और ये बोला गया है कि इनमें से कौन सी जो है करेक्ट है। फर्स्ट ऑप्शन देखिए, the regression model is linear in parameter. यहाँ पर बोला गया है जो आपका रिग्रेशन का मॉडल है, मान लो आपका रिग्रेशन का मॉडल है beta zero plus beta one X one X two X two. यहाँ पर ये बोला गया है ये रिग्रेशन मॉडल जो है लीनियर होगा। पैरामीटर्स, पैरामीटर कौन कौन से हुए यहाँ पर, beta zero, beta one, beta two. तो स्टेटमेंट पढ़ो पूरी, regression model is linear in parameter but it may be और may not be linear in variables. ये बात बिल्कुल सही है। आपका क्लासिकल लीनियर रिग्रेशन मॉडल यही कहता है कि आपके पैरामीटर्स तो लीनियर होंगे, beta zero, beta one, beta two, beta three, लेकिन आपके जो वेरिएबल्स हैं वो लीनियर हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। हो सकता है यहाँ पर एक्स वन हो और यहाँ पर एक्स टू नीचे ना होकर एक्स टू का स्क्वायर हो और यहाँ पर बीटा थ्री में एक्स का क्यूब हो, ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट तो करेक्ट है। सेकंड को पढ़िए, the variance of error term. जो आपकी एरर टर्म है, एरर टर्म हमारी क्या होती है, ई जो एरर टर्म है या रैंडम वेरिएबल है, ये होती है हमारी एरर टर्म, यही हमारा रैंडम वेरिएबल होता है। अब क्वेश्चन में ये कह रहे हैं इसका जो वेरिएंस है वो क्या है, वो थ्रू आउट द सेम रहता है, मतलब कि एक्स की हर एक वैल्यू के लिए आपका वेरिएंस जो है सेम रहता है। आपको पता है ये हमारी क्लासिकल लीनियर की सेकंड थर्ड अजम्पशन होती है कि जब हमारा जो वेरिएंस होता है एरर टर्म का वो क्या होना चाहिए, एरर टर्म का वेरिएंस हमारा क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। तो यहाँ पर भी यही बोला है कि variance of error term आपका सेम है आपकी हर एक वैल्यू एक्स के लिए। तो यहाँ पर बोली गई दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following formula suggested H A Sturgess to determine the size of class interval while preparing data. अब यहाँ पर ये बोला गया है एच ए स्ट्रगस। अब यहाँ पर ये बोला गया है कि यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शंस है। अब इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, किसको लेकर आपको क्या प्रिपेयर करना है, क्लास इंटरवल। मान लो आप रिसर्च कर रहे हो, रिसर्च करते टाइम हमें क्या बनाना पड़ता है, रिसर्च करते टाइम डाटा के साथ आपको काम करना पड़ता है, आपके पास डाटा होता है। अब ये यहाँ पर बोला गया है कि एच ए स्ट्रगर ने कौन सा एक फॉर्मूला बताया है जिसकी मदद से आप अपने डाटा को, डाटा को interval, class interval, size of class interval निकाल सकते हैं अपने डाटा का। तो जो फॉर्मूला है वो आपका है आई इज, जिसको हम बोलते हैं class interval, equal R one upon three point three log N. यहाँ पर लॉग एन का मतलब है आपके डाटा में टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which of the following is not one of the demerit of data collection through questionnaire. अब इनमें से कौन, आपको चार ऑप्शन गिवन है, क्वेश्चन आपका कह रहा है कि इनमें से कौन सी डीमेरिट नहीं है अगर आप डाटा किससे कलेक्ट करते हो, क्वेश्चनेयर से कलेक्ट करते हो। फर्स्ट ऑप्शन देखिए, फर्स्ट ऑप्शन में बोला गया है the cost increase as, as the number of respondent increase. अगर आप क्वेश्चनेयर से डाटा बनाते हैं, क्वेश्चनेयर का मतलब हुआ आपने रिसर्च करने के लिए क्वेश्चंस बनाए और आप लोगों से क्या पूछ रहे हो, आंसर पूछ रहे हो। अभी यहाँ पर यही बोल दिया कि आप डाटा कलेक्ट कर रहे हो किससे, क्वेश्चनेयर मेथड से कर रहे हो, तो इनमें से कौन सा एक डाटा कलेक्ट करने की डीमेरिट नहीं है। ठीक है, पहले ऑप्शन में बोला है कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी जैसे जैसे रिस्पोंडेंट इंक्रीज होंगे, मतलब आंसर देने वाले जैसे जैसे बढ़ेंगे वैसे वैसे आपकी कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी। सेकंड ऑप्शन देखिए, there is a possibility of ambiguous reply, मतलब ये भी पॉसिबिलिटी है कि जब आप डाटा कलेक्ट करो कोई भी पर्सन अस्पष्ट आंसर दे। अगला देखिए, this method is slower in comparison to other available method. यहाँ पर ही बोला है ये मेथड जो है स्लो है किसी और मेथड के कंपैरिजन में। यहाँ पर देखिए, it can be only use for educated and cooperative respondent, कि आप क्वेश्चनेयर बना रहे हो, क्वेश्चन बना रहे हो, तो ये जो है डाटा कलेक्ट करने में आपकी मदद तो करेगा, लेकिन जो लोग पढ़े लिखे हैं वही इससे आंसर दे सकते हैं, या फिर कॉरपोरेटिव रिस्पोंडेंट ही जो है उन्हीं के लिए यूज़फुल है। अब आप देखिए, ये आप डाटा कलेक्ट करते समय ये वाली पॉसिबिलिटी तो है कि लोग अस्पष्ट आंसर दे, तो ये तो हानि है, ये तो ठीक है। और ये एक स्लो मेथड भी है, डीमेरिट हुई ना, ये भी, ये भी डीमेरिट है, और यहाँ पर ये भी डीमेरिट है कि सिर्फ ये एजुकेटेड और कोऑपरेटिव रिस्पोंडेंट के लिए है। लेकिन कभी आपने सुना है कि अगर आपके क्वेश्चनेयर आपने बनाया, अगर आपने क्वेश्चनेयर बनाया, कोई रिसर्च का डाटा आप कलेक्ट कर रहे हो, मान लो पॉवर्टी का ही डाटा कलेक्ट कर रहे हो, अगर उसमें ज़्यादा लोगों ने आंसर दिए, ज़्यादा लोग आपको आंसर दे रहे हैं, तो आपकी कॉस्ट इंक्रीज हो रही है। ऐसा तो नहीं होता ना। अगर मान लो आपने सोचा था कि आप दस लोगों की स्टडी करोगे, लेकिन आप कहीं स्टडी करने गए, आपके क्वेश्चनेयर के क्वेश्चंस के आंसर बीस लोग दे देते हैं, तो आपके पास तो और फ़ायदा है कि आपके पास क्या है, डाटा का जो रिजल्ट आएगा, जितना ज़्यादा हम सैंपल साइज इंक्रीज करते हैं उतनी ज़्यादा रिलायबिलिटी क्या होती है आपके रिजल्ट की आती है। तो ये तो गलत है ना, ये जो है डीमेरिट डाटा कलेक्शन की नहीं है, बल्कि ये तो अच्छी बात है। कॉस्ट कोई भी यहाँ पर हमारी डाटा अगर ज़्यादा लोग आंसर देंगे तो हमारी कॉस्ट इंक्रीज नहीं होती, तो ये बात यहाँ पर गलत बोली गई है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है कोब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन आपको गिवन है, ये आपको दिया गया है वाई आई, ये आपका beta one X I, beta two और X three beta three and random variable U I. यहाँ पर बोला है फर्स्ट आपको ऑप्शन गिवन है कि एक्स टू जो है वो आपका लेबर का इनपुट है, तो ये तो सही है, आपको बताया ना पहले आपके पास लेबर होता है, यहाँ कैपिटल होता है, और लेबर और कैपिटल जो होता है उनको अगर हम ऐड करते हैं उसकी इलास्टिसिटी वन होती है कोब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन में। तो ये बात बिल्कुल सही है कि एक्स टू जो है आपका लेबर का इनपुट है।
और यहाँ पर एक्स थ्री जो आपका रहेगा वो आपका कैपिटल का इनपुट रहता है। तो यहाँ पर क्या है आपका, दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी देखिए, आपका ओ एल एस से आया है, which of the following property of O L S ordinary least square estimation under normality assumption. ठीक है, ओ एल एस की जो आपने 10 से 12 अजम्पशंस पढ़ी हैं, अब यहाँ पर ओ एल एस के बारे में बोला गया है कि आपका जो ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर है वो कब नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन होगा, उसके लिए क्या-क्या होना चाहिए। पहला है आपके जो ओ एल एस के एस्टिमेटर है वो अनबायस है। अनबायस का मतलब होता है कि किसी भी तरह, अगर अनबायस का है कि किसी भी तरह के आपके पैरामीटर्स में बायसनेस नहीं है। बायसनेस का मतलब है कि आपने जो रिजल्ट निकाला है और जो एक्चुअल रिजल्ट है, मान लो आपकी एस्टिमेटेड वैल्यू और आपकी एक्चुअल वैल्यू बराबर है, तब आपके ओ एल एस एस्टिमेटर क्या होंगे, अनबायस होंगे। मान लो मैंने कोई डाटा की स्टडी करी, रिसर्च करी, मेरा जो रिजल्ट है, जो आंसर है, एस्टिमेटेड भी फाइव हंड्रेड है और एक्चुअल में भी इतना ही आना चाहिए था, दोनों ही बराबर है, तो मैं कहूँगी कि मेरे ओ एल एस के जो एस्टिमेटर है वो अनबायस है। अगला है ओ एल एस एस्टिमेटर है मिनिमम वेरिएंस। आपने पढ़ा है कि ओ एल एस में बोला जाता है कि जितना कम वेरिएंस होगा आपके एस्टिमेटर का, उतना ही आपका डाटा स्टेबल माना जाता है, उतना ही आपका डाटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन माना जाता है। तो क्वेश्चन में यही तो बोला था कि आपका डाटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन हो, इसके लिए कौन-कौन सी मान्यताओं का पूरा होना ज़रूरी है, तो हम कहेंगे दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है which of the following is correct regarding the model of specification error. आपका क्या होता है, ये भी हम जब स्टडी करते हैं इकोनोमेट्रिक्स जब आपने पढ़ी होगी, इसमें भी ओ एल एस के अंदर इलेवेंथ पता नहीं टेंथ अजम्पशन है स्पेसिफिकेशन एरर। जब आप स्टडी करते हैं तो आपके डाटा में कोई स्पेसिफिकेशन जो है एरर होती है, तो एरर होनी नहीं चाहिए, अगर है तो आपके लिए प्रॉब्लम वो क्रिएट करेगी। अब यहाँ पर ये बोला गया है स्पेसिफिकेशन अगर एरर के बारे में कौन सी स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। पहला है अगर आपका मॉडल अंडर फिट मॉडल है, अंडर फिटिंग का मतलब है कि आपका एक्चुअल रिजल्ट और एस्टिमेटेड रिजल्ट में डिफरेंस है, आपका एक्चुअल जो रिजल्ट आ रहा है वो कम है, सॉरी आपका एस्टिमेटेड रिजल्ट कम है। अगर आपका मॉडल अंडर फिटिंग मॉडल है तो इसका मतलब है आपने कहीं ना कहीं जो वेरिएबल्स है वेरिएबल्स हैं उनको छोड़ दिया है, यही तो बात है। अंडरफिट का मतलब है कि कहीं ना कहीं मॉडल आपका जो है कंप्लीट नहीं है, अल्प है। तो वहाँ पर इसका मतलब कि कहीं ना कहीं आपने अपने मॉडल्स में बहुत से वेरिएबल्स लेने थे लेकिन आपने ओमिट कर दिए हैं। ओमिट का मतलब आपने जो ज़रूरी वेरिएबल्स थे अपने डाटा में वो नहीं लिए, तो अंडर फिटिंग का मॉडल का मतलब तो यही हुआ। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। ओवर फिटिंग का मतलब होता है कि जब आप अपने मॉडल के अंदर जो वेरिएबल्स नहीं चाहिए वो भी आप ले लेते हो, तो ये भी बात सही है कि आप बहुत ज़्यादा वेरिएबल्स जो है अपने मॉडल में ले रहे हो, उतने वेरिएबल्स की ज़रूरत नहीं है, तो आपका जो मॉडल होगा स्पेसिफिकेशन एरर में वो क्या होगा, ओवर फिटिंग मॉडल होगा। तो यहाँ पर आपका दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है how many printed card of ink blot are use in Rorschach test. ये आपका आ, आ, हम जो पैडागोजी वाला चैप्टर पैडागोजी पढ़ते हैं, सीडीपी का क्वेश्चन है कि रोर्शाक टेस्ट हुआ तो उसमें जो कितने प्रिंटेड कार्ड इंक बोट वाले कार्ड्स का यूज़ हुआ, तो उसमें टोटल जो है टेन कार्ड्स का यूज़ हुआ था। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा।